दोस्तों नमस्कार, स्वागत आपका अपने YouTube चैनल कृषि मिशन पर। तो दोस्तों आज अपने नेक्स्ट क्लास, कल अपनी एक क्लास हो चुकी है, आज अपने बात करेंगे सेकंड क्लास की और अपने आज पढ़ेंगे भारतीय कृषि का जो इतिहास है और पूरी वर्ल्ड की जो कृषि या एग्रीकल्चर है उसकी हिस्ट्री के बारे में अपने पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए अब कृषि का इतिहास, सबसे पहले अपने कृषि के इतिहास के बारे में बात करें तो देखिए सबसे पहले मानव की बात करें, डेढ़ मिलियन वर्ष पूर्व, डेढ़ मिलियन वर्ष पूर्व क्या हुआ था? होमो इरेक्टस का उद्भव। देखिए जो होमो इरेक्टस था वो क्या था? एक आदि मानव था, आदि मानव। अब इसे होमो इरेक्टस क्यों कहा गया? देखिए पहले व्यक्ति की या जो मनुष्य की उत्पत्ति हुई है वो किसी से बंदर से हुई है। तो बंदर के अपने दोनों हाथों और पैरों के सहारे चलता था, लेकिन डेढ़ मिलियन वर्ष पूर्व मनुष्य ने क्या किया, अपने पैरों पे सीधा खड़ा होकर होकर चलना स्टार्ट कर दिया। इसलिए क्या होता है, इरेक्टस क्या होता है, सीधा खड़ा होने, यानी मनुष्य सीधा खड़ा होकर चलने लग गया, तो इसे क्या कहा गया, होमो इरेक्टस। और ये कौन सा था, आदि मानव था। इसका यदि उद्भव की बात करें कहाँ पर हुआ है, उद्भव की बात करें तो इसका उद्भव इंडोनेशिया व अफ्रीका में हुआ है। इसका उद्भव इंडोनेशिया व अफ्रीका में हुआ है। फिर देखिए उसके बाद में नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट बत्तीस हजार वर्ष पूर्व, बत्तीस हजार वर्ष पूर्व होमो होमो सेपियंस का उद्भव हुआ। सेपियंस का अर्थ क्या होता है? समान रूप से सीखने की प्रवृत्ति। तो इस स्टेज पे आकर मनुष्य क्या है, एक समान रूप से उसमें सीखने की जो प्रवृत्ति है वो विकसित हो चुकी थी। तो इसे क्या कहा गया था, होमो सेपियंस। और इसे अपने कहते हैं आधुनिक मानव, आधुनिक मानव। और इसका उद्भव की बात करें इसका उद्भव हुआ था यूरोप में। होमोसेपियंस का जो उद्भव है वो कहाँ हुआ था? यूरोप के अंदर इसका। देखिए होमो इरेक्टस की बात करें, मनुष्य ने सीधा खड़ा होकर चलना स्टार्ट कर दिया, इसलिए इसे होमो इरेक्टस कहा गया, आदि मानव था। उद्भव की बात करें, इंडोनेशिया व अफ्रीका में इसका उद्भव हुआ है। फिर बात करें बत्तीस हजार वर्ष पूर्व, तो होमोसेपियंस का उद्भव हुआ। होमोसेपियंस, सेपियंस का मतलब होता है एक समान रूप से सीखने की प्रवृत्ति वो मानव में विकसित हो चुकी थी। और इसका जो उद्भव है वो कहाँ हुआ था? यूरोप में इसका उद्भव हुआ था। देखिए नेक्स्ट हमारे पास है दस हजार वर्ष पूर्व। दस हजार पूर्व कुत्ता पालन है वो सबसे पहले शुरू किया, कुत्ता पालन शुरू। देखिए कुत्ता क्यों पालते थे? हंटिंग के लिए कुत्ते को पाला जाता था। तब मनुष्य क्या था, सिर्फ मांस पर क्या था, निर्भर था। फिर देखिए सत्तासी सौ वर्ष पूर्व की बात करें तो मनुष्य ने भेड़ पालन शुरू कर दिया था, भेड़ पालन शुरू। फिर बात करें सतहत्तर सौ वर्ष पूर्व बकरी पालन शुरू, मनुष्य ने बकरी को पालना शुरू कर दिया था। फिर देखिए पिचहत्तर सौ वर्ष पूर्व मनुष्य ने जौ तथा गेहूं की खेती करना, मनुष्य गेहूं एवं जौ की खेती 1700 बीसी, बीसी का एक होता है बीसी और एक होता है एडी, एक होता है एडी और एक होता है बीसी। देखिए बीसी का मतलब होता है जो ईसाई धर्म के प्रवर्तक थे ईसा मसीहा, तो उनका जब जन्म हुआ था उससे पहले के काल को क्या कहा जाता है? बीसी यानी बिफोर क्रिश्चियन। और एडी क्या होता है? एडी जब ईसा मसीह का जब से जन्म हुआ था उसके बाद का जो टाइम है, उसके बाद का टाइम है, उसे क्या कहते हैं? एनोडेमिनो। ये लैटिन शब्द का है और इसका अर्थ होता है एनोडेमिनो। एडी का मतलब ईसा मसीह के जन्म से पूर्व का, सॉरी, एडी का मतलब ईसा मसीह के जन्म का बाद का, और बीसी का मतलब क्या होता है? ईसा मसीह के जन्म से पूर्व का। फिर यहाँ देखिए पैंतालीस सौ बीसी, पैंतालीस सौ बीसी में क्या किया? मक्का की खेती शुरू। मनुष्य ने पैंतालीस सौ बीसी में क्या किया? जो मक्का की खेती है उसको करना इसने शुरू कर दिया था। फिर देखिए उसके बाद में, उसके बाद में आता है हमारे पास पैंतीस सौ बीसी। पैंतीस सौ बीसी में मनुष्य ने आलू की खेती शुरू कर दी। उसके बाद में देखिए फिर आता है चौंतीस सौ। इसमें मनुष्य ने क्या करना शुरू किया? पहिए का आविष्कार। व्हील या पहिए का आविष्कार हो चुका था चौंतीस सौ बीसी में। बत्तीस सौ बीसी की बात करें, बत्तीस सौ बीसी में चना, कपास, सरसों की खेती मनुष्य ने शुरू कर दी, सरसों की खेती। फिर देखिए बात करें तीन हजार बीसी की, तीन हजार बीसी की यदि अपने बात करें, इसमें कांसा, ब्रोंज की वस्तु बनाने का कार्य शुरू हो गया। फिर देखिए उनतीस सौ बीसी, उनतीस सौ बीसी के अंदर मनुष्य ने सिंचित कृषि करना शुरू किया। इसी के साथ साथ जब सिंचित कृषि की तो उसी के साथ क्या है, हल का आविष्कार भी मानव ने कर लिया। हल का आविष्कार, हल का आविष्कार। फिर देखिए सत्ताईस सौ बीसी, सत्ताईस सौ बीसी में सेरीकल्चर, रेशम कीट पालन, रेशम कीट पालन ये किया था कहाँ पे? चाइना में। चाइना ने उस वक्त सत्ताईस सौ बीसी में क्या सेरीकल्चर या रेशम कीट पालन है वो शुरू कर दिया था। फिर बात करें बाईस सौ बीसी की, तो बाईस सौ बीसी में मनुष्य ने भैंस पालन शुरू किया। उसके बाद में देखिए पंद्रह सौ बीसी में गन्ने की खेती पुर्तगालियों द्वारा शुरू, पुर्तगालियों द्वारा, पुर्तगालियों ने पंद्रह सौ बीसी के अंदर क्या किया, गन्ने की खेती करना शुरू कर दिया था। चौदह सौ बीसी में मानव ने लोहे की वस्तुओं का प्रयोग करना शुरू कर दिया, लोहे की वस्तुओं का प्रयोग करना शुरू कर दिया था। बात करें यदि सोलहवीं शताब्दी की, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, IBPS AFO में पूछा जा, जा चुका है 2018 के अंदर और काफ़ी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। देखिए भारत में कुछ फसलों का क्या हुआ था, इंट्रोडक्शन हुआ, पुर्तगाली भारत के अंदर लेके आए थे। वो देखिए कौन कौन सी फसलें हैं जो भारत में लेके और सोलहवीं शताब्दी में इसकी खेती शुरू हो गई थी। तो देखिए टमाटर, मिर्च, आलू, शकरकंद, अमरूद, पपीता, कपास, तंबाकू, मूंगफली। इन फल और सब्जियों का क्या किया? पुर्तगालियों, पुर्तगाली भारत के अंदर लेके आए और सोलहवीं शताब्दी में इसकी खेती शुरू हो गई थी भारत में। टमाटर, मिर्च, आलू, शकरकंद, अमरूद, पपीता, कपास, तंबाकू और मूंगफली। और जो ये पपीता वाला क्वेश्चन है, ये पूछा जा चुका है IBPS AFO 2018 के एग्ज़ाम में। तो दोस्तों एक बार रिकैप ले लेते हैं। डेढ़ मिलियन वर्ष पूर्व होमो इरेक्टस का उद्भव हुआ, आदि मानव कहा गया। इसका उद्भव इंडोनेशिया व अफ्रीका में हुआ था। फिर बत्तीस हज़ार वर्ष पूर्व की बात करें, होमो सेपियंस का उद्भव हुआ। होमो सेपियंस को आधुनिक मानव कहा गया और इसका उद्भव है वो यूरोप में हुआ। दस हज़ार वर्ष वर्ष पूर्व कुत्ता पालन शुरू हो गया। हंटिंग पर्पज के लिए कुत्ते को पाला जाता था। सत्तासी सौ वर्ष पूर्व की बात करें तो भेड़ पालन शुरू हो चुका था। सतहत्तर सौ वर्ष पूर्व की बात करें तो बकरी बकरी सॉरी बकरी पालन है वो शुरू हो गया था। और पचहत्तर सौ वर्ष पूर्व जौ तथा गेहूँ की खेती मानव ने करनी शुरू कर दी थी। फिर बात करें पैंतालीस सौ बीसी मक्का की खेती शुरू हो गई। पैंतीस सौ बीसी में आलू की खेती शुरू हो गई। चौंतीस सौ बीसी में पहिए का आविष्कार हो चुका था। बत्तीस सौ बीसी में चना, कपास, सरसों की खेती शुरू हुई। तीन हज़ार बीसी में कांसा यानी ब्रोंज की वस्तु बनाने का कार्य वो शुरू हो चुका था। उनतीस सौ बीसी में सिंचित कृषि करना शुरू और सिंचित कृषि के साथ साथ क्या हल का आविष्कार भी हो चुका था। फिर देखिए सत्ताईस सौ बीसी सेरीकल्चर रेशम कीट पालन चाइना में शुरू हो चुका था। बाईस सौ बीसी में भैंस पालन शुरू हो चुका था और पंद्रह सौ बीसी में गन्ने की खेती पुर्तगालियों द्वारा शुरू, यानी जो गन्ना है वो पंद्रह सौ बीसी में उगाना स्टार्ट कर दिया था पुर्तगालियों ने। फिर चौदह सौ बीसी लोहे की वस्तुओं का प्रयोग शुरू हो चुका था। सोलहवीं शताब्दी में कुछ फसलों का जो इंट्रोडक्शन है वो हुआ और पुर्तगाली भारत में इनको लेकर आए थे टमाटर, मिर्च, आलू, शकरकंद, अमरूद, पपीता, कपास, तंबाकू और मूंगफली। और IBPS AFO में 2018 में पपीता का पूछा जा चुका है किस शताब्दी में भारत में आयात किया गया था पुर्तगालियों द्वारा। ये देखिए दोस्तों, थोड़ी हिस्ट्री थी एग्रीकल्चर की। फिर चलते हैं नेक्स्ट, बात करेंगे अपने एग्रीकल्चर की ब्रांचेज की, कौन-कौन सी इसकी ब्रांच होती है, किस प्रकार इसको क्लासिफिकेशन इसका किया जाता है। तो बात करें शाखाएँ, अपने शाखाएँ सभी नहीं पढ़ेंगे, हमारे अकॉर्डिंग जो काम किया यानी एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे Agriculture Supervisor में या इसके जेट के एग्जाम में, वो पढ़ेंगे। तो देखिए पहली है हमारे पास एग्रोनॉमी। ये किसकी ब्रांच है? एग्रीकल्चर की। एग्रीकल्चर। और जो एग्रीकल्चर वर्ड है ना, एगर प्लस कल्चरा से बना है। एगर का अर्थ क्या होता है? सॉइल। कल्चरा का अर्थ क्या होता है? कल्टीवेशन। यानी मृदा के अंदर क्या कल्टीवेशन करना, एगर प्लस कल्चरा। और किस भाषा का शब्द है ये? लैटिन भाषा का। जिन शब्दों के पीछे कल्चरा लगा हुआ है, कल्चर लगा वो लैटिन शब्द, और जिनके पीछे लॉजी लगा हुआ वो क्या है? ग्रीक शब्द है। तो सबसे पहले अपनी बात करें एग्रोनॉमी, तो इसका मतलब होता है एग्रोस प्लस नोमस। एग्रोस का अर्थ क्या होता है? फील्ड। और नोमस का अर्थ क्या होता है? मैनेजमेंट, यानी खेत में फसलों का प्रबंध करना या उगाना, उसे क्या कहा जाता है? एग्रोनॉमी। और एग्रोनॉमी शब्द है वो किस भाषा का शब्द है? एग्रोनॉमी भी, एग्रोनॉमी ग्रीक भाषा का शब्द है। फिर चलते हैं नेक्स्ट, हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर की बात करें, दो शब्दों से मिलकर बना है, होर्टस प्लस कल्चरा। होर्टस का अर्थ होता है, होर्टस का अर्थ होता है उद्यान अथवा गार्डन, और कल्चरा का अर्थ होता है कल्टीवेशन। कल्टीवेशन, कल्चरा का अर्थ क्या होता है? कल्टीवेशन होता है। और उद्यान विज्ञान में किसकी? फल, सब्जियों एवं अलंकृत पौधों का इसमें अध्ययन किया जाता है। इसको आगे भी डिवाइड किया गया है, वो देख लेते हैं अपने। और ये शब्द किस भाषा का है? ग्रीक भाषा का, ग्रीक भाषा। इसको आगे फर्दर डिवाइड किया गया है। हमारे पास इसकी ब्रांच है पहली पोमोलॉजी। पोमोलॉजी शब्द है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, पोमम प्लस लोगस। देखिए पोमम का अर्थ क्या होता है? फल होता है, फ्रूट। और लोगस का अर्थ क्या होता है? स्टडी या अध्ययन। विज्ञान की वह शाखा जिसमें फलों का अध्ययन किया जाता है वो क्या कहलाती है? पोमोलॉजी। शब्द की बात करें, आपसे कंप्लीट पूछा जाए पोमोलॉजी किस भाषा का शब्द है तो ग्रीक भाषा का शब्द होगा। यदि आपसे पूछ लिया जाए पोमम किस भाषा का शब्द है तो वो लैटिन भाषा का शब्द है। तो दोस्तों देखिए, जो पोमम है ये तो किस भाषा का? लैटिन। और जो लोगस है वो किस भाषा का? ग्रीक भाषा का। यदि आपसे इकट्ठा पूछा जाए पोमोलॉजी किस भाषा का है तो आपको इसका आंसर करना है ग्रीक भाषा। दो शब्दों से, एक लैटिन शब्द और एक ग्रीक शब्द है। पोमम है वो किस भाषा का? लैटिन का। और लोगस है वो ग्रीक भाषा का। फिर बात करें ओलेरीकल्चर की। ओलेरीकल्चर ओलेरिस प्लस कल्चरा से मिलकर बना है। ओलेरिस का अर्थ होता है पोट हर्ब, इसका अर्थ होता है कल्टीवेशन, यानी गमलों में जड़ी बूटियों अथवा सब्जियों का अध्ययन करना क्या कहलाता है? ओलेरीकल्चर। सब्जी विज्ञान, सब्जियों का अध्ययन, सब्जियों का अध्ययन किया जाता है, इसे क्या कहते हैं? ओलेरीकल्चर। फिर चलते हैं थर्ड नंबर पे, एक ब्रांच है हमारी फ्लोरीकल्चर। फ्लोरीकल्चर की बात करें, फ्लोरी शब्द है वो फ्लोर से बना है और कल्चरा का अर्थ होता है कल्टीवेशन, यानी फूलों का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है?
फूलों का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है? फ्लोरिकल्चर के अंदर। तो दोस्तों हॉर्टिकल्चर के तीन ब्रांच, पोमोलॉजी, ओलेरीकल्चर और फ्लोरिकल्चर। और ये जो शब्द है ये लेटिन भाषा का, लेटिन भाषा का। जेट की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है ये। किस भाषा का शब्द है, कौन सा? ये किस भाषा का? लेटिन भाषा का। ये हमारी हॉर्टिकल्चर की प्रमुख ब्रांचेस थी। वैसे इसके आगे भी और ब्रांचेज जैसे पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी है, वो भी इसकी एक ब्रांच है फ्रूट प्रिजर्वेशन वाली। फिर चलते हैं next, soil science. Third number हमारी ब्रांच है सोइल साइंस। सोइल शब्द है वो सोलम से बना है। सोलम का अर्थ होता है मृदा अथवा फर्श। साइंस का अर्थ होता है विज्ञान, यानी पृथ्वी की ऊपरी सतह का अध्ययन क्या कहलाता है? पृथ्वी की ऊपरी सतह का अध्ययन क्या कहलाता है? सोइल साइंस कहलाता है। और ये किस भाषा का शब्द है? लेटिन भाषा का। इसको भी आगे फर्दर डिवाइड किया गया है दो भागों में। एक हमारे पास है पेडोलॉजी और दूसरी है हमारे पास एडेफोलॉजी। देखिए पेडोलॉजी की बात करें, पेडोन का अर्थ क्या होता है? सोइल ही होता है। पेडोलॉजी में मृदा के उत्पत्ति, वितरण, वर्गीकरण का अध्ययन किया जाता है। देखिए मृदा की उत्पत्ति, वितरण और वर्गीकरण क्या कहलाता है? पेडोलॉजी में किया जाता है अध्ययन। इसका पेडोलॉजी के अंदर किया जाता है। मृदा के उत्पत्ति, वितरण, वर्गीकरण का जो इसमें अध्ययन किया जाता है। और किस भाषा का शब्द है? यह है ग्रीक भाषा का शब्द है। शब्द ग्रीक भाषा का है। उसी प्रकार एडेफो की बात करें, एडेफोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? मृदा का उच्च पादपों के संबंध में अध्ययन।
उच्च पादपों के संबंध में अध्ययन किया जाता है, वो क्या कहलाता है? एडेफोलॉजी। और यह शब्द भी किस भाषा का? ग्रीक भाषा का शब्द है। किस भाषा का? ग्रीक भाषा का शब्द है। आपको ये फ्लो चार्ट समझ में आया होगा, अच्छी तरह से आप इसको पढ़ लें। जेट की दृष्टि से शब्द याद रखना कौन सा किस भाषा का शब्द है, आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। चलिए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट, अपने कृषि या एग्रीकल्चर की ब्रांचेज है उनका अध्ययन कर चुके हैं। अब अपने कुछ इम्पोर्टेंट जो इंडियन एग्रीकल्चर है उसकी हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे। देखिए सबसे पहले मैं बात करूं 1871 की। 1871 में कृषि, कॉमर्स तथा रेवेन्यू विभाग की स्थापना हुई। फिर देखें 1875 में आपको कल ही बता चुका हूं, आईएमडी इंडियन मेटेरोलॉजी डिपार्टमेंट, इसकी स्थापना कहाँ हुई थी? पुणे, महाराष्ट्र में। और वर्तमान में ये कहाँ पर है? नई दिल्ली। वर्तमान में ये है नई दिल्ली में। फिर बात की जाए नेक्स्ट 1881 में कृषि तथा रेवेन्यू विभाग की अलग से स्थापना हो चुकी थी। देखिए 1871 में कृषि, कॉमर्स और रेवेन्यू विभाग संयुक्त रूप में थे और 1881 में क्या कर दिया, कृषि तथा रेवेन्यू विभाग की अलग से स्थापना वो हो चुकी थी। फिर बात करें नेक्स्ट अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ की, तो एक अकाल पड़ा था जिसे क्या कहते हैं, छप्पनिया अकाल। छप्पनिया अकाल पड़ा सन अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ में, और ये पड़ा था 1956 विक्रम, विक्रम संवत में, यानी 1956 विक्रम संवत था तब अकाल पड़ा, इसीलिए इसको छप्पनिया अकाल कहा जाता है। और सन कौन सा था, 1899 से 1900, यानी 1899 1900 का वो वर्ष था जब छप्पनिया अकाल पड़ा था।
फिर देखिए 1905 1905 में आपको कल बता चुका हूँ आई आई ए आर आई की स्थापना पूसा बिहार में हुई। फिर देखिए नेक्स्ट 1906 की बात करें तो F R I forest research institute forest research institute की स्थापना देहरादून में हो चुकी थी। इसकी स्थापना देहरादून में। देहरादून में इंपॉर्टेंट एग्जाम में आपसे ये पूछा जा सकता है। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना कब हुई और कहाँ पर हुई? फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट देहरादून में स्थित है, देहरादून उत्तराखंड। इसकी स्थापना 1906 में हुई थी। फिर बात करें 1920 की, गुड़गांव प्रोजेक्ट एफ एल ब्रायन ने शुरू किया था। Gurgaon project F L Bryan ने। फिर बात की जाए 1921 की, श्री निकेतन श्री निकेतन अथवा सेवा निकेतन, सॉरी श्री निकेतन ये किस किसके द्वारा शुरू किया गया? आर एन टैगोर द्वारा, पश्चिम बंगाल में द्वारा वेस्ट बंगाल में शुरू किया गया था। फिर बात करें 1921 की, तो इसमें एक प्रोजेक्ट आया था मार्थेंडम प्रोजेक्ट। मार्थेन मार्थेंडम प्रोजेक्ट है वो स्पेंसर हैच ने शुरू किया था। स्पेंसर हैच द्वारा शुरू किया गया था मार्थेंडम प्रोजेक्ट 1921 में। फिर बात करें 1921 की, तो महात्मा गांधी द्वारा सेवाग्राम प्रोजेक्ट, सेवाग्राम प्रोजेक्ट वर्धा महाराष्ट्र से शुरू, महात्मा गांधी द्वारा, वर्धा महाराष्ट्र, महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया था। फिर बात करते हैं नेक्स्ट 1921 में भारतीय केंद्रीय कपास कमेटी की स्थापना। भारतीय केंद्रीय कपास कमेटी की स्थापना हो चुकी थी, यानी Indian central cotton committee, Indian cotton sorry Indian central cotton committee 1921 में इसकी शुरुआत हुई थी। फिर बात करें उन्नीस सौ उनतीस की, आप सभी को पता है, कल बता चुका हूँ मैं, 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस में ICAR की स्थापना। फिर देखिए नेक्स्ट 1931 में भारतीय केंद्रीय लाख कमेटी की स्थापना 1931 में हो चुकी थी, भारतीय केंद्रीय लाख कमेटी। फिर 1943 में एक अकाल पड़ता है भयंकर, धान का पत्ती धब्बा रोग, भयंकर अकाल था ये, धान का पत्ती धब्बा रोग है। बंगाल में अकाल, पश्चिमी बंगाल में अकाल पड़ा। देखिए आपको पता होना चाहिए धान का पत्ती धब्बा या जो राइस लीफ स्पॉट है उसका रोग कारक क्या रहता है। तो इसके रोग कारक की बात करें, कैजुअल ऑर्गेनिज्म है इसका रहता है हेलमेंथोस्पोरियम ओराइजी, ये एक कवक थी, फंगस। धान का पत्ती धब्बा रोग या पैडी का जो लीफ स्पॉट था वो बंगाल में इस रोग के कारण अकाल पड़ गया। और इस रोग का कारक कौन सा होता है, एक फंगस होती है हेलमेंथोस्पोरियम ओराइजी। उससे पहले देखिए 1942 में खाद्य विभाग की स्थापना हो चुकी थी, खाद्य विभाग की स्थापना।
फिर 1942 में ही एक अभियान आया था, ग्रो मोर फ़ूड, अधिक अन्न उपजाओ। आपसे पूछा जा सकता है कि ग्रो मोर फ़ूड कब शुरू हुआ, ये इंपॉर्टेंट है। अधिक अन्न उपजाऊ प्रोग्राम 1942 में शुरू हुआ था। बात करें 1940 की तो एक ICAR द्वारा पत्रिका प्रकाशित होती है, इंडियन फ़ार्मिंग, ये मंथली होती है। यह मासिक पत्रिका है इंडियन फ़ार्मिंग। ICAR द्वारा एक जर्नल शुरू किया गया था इंडियन फ़ार्मिंग मंथली 1940 में। ये भी इंपॉर्टेंट है, इंडियन फ़ार्मिंग कब शुरू की गई थी और कैसी है, मंथली है, मासिक पत्रिका है। 1944 की बात की जाए तो केंद्रीय सॉरी भारतीय केंद्रीय गन्ना कमेटी की स्थापना। फिर बात करें 1945 की तो भारतीय केंद्रीय तंबाकू कमेटी की स्थापना। फिर बात करें 1946 की, सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना हो चुकी थी। सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, केंद्रीय धान अनुसंधान संस्थान। देखिए सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है, केंद्रीय धान अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पर है? कटक उड़ीसा में। कहाँ पर है ये? कटक उड़ीसा में। कटक उड़ीसा में इसकी स्थापना हो चुकी थी 1946 में। वर्तमान में इसका नाम चेंज हो गया, इंडियन राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट हो गया। भारतीय धान अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? कटक उड़ीसा में। इसको आप अच्छे से, जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, ये महत्वपूर्ण रहता है, पूछा जा सकता है एग्जाम में, ये याद होनी चाहिए आपके अच्छी तरह से।
अच्छे से इसको आप नोट कर लेना, नोटबुक लगा लेना, पूरा जो सिलेबस है वो कंप्लीट करवाऊंगा मैं, चाहे Agriculture Supervisor हो चाहे JET 2020 हो। लेकिन जेट वालों के लिए एक विशेष चीज़, आप इसको पूरा डिटेल से मत पढ़ना, जहां मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूं वो पढ़ लेना, आपके एग्जाम में आ जाएंगे वो क्वेश्चन, संभावना यही है। फिर देखते हैं नेक्स्ट। फिर 1946 में एक स्थापना होती है, 1946, department of plant protection quarantine and storage, department of plant protection quarantine and storage, इसकी स्थापना हुई थी फरीदाबाद में, फरीदाबाद हरियाणा, 1946 में इसकी स्थापना हुई थी, department of plant protection quarantine and storage. इसके बाद में 1948 की बात है, तब एक प्रोजेक्ट आता है इटावा पायलट प्रोजेक्ट। फिर बात करें 1948 की, तो इसमें क्या आता है, GATT, general, general agreement on tariff and trade, जो वर्तमान में क्या बन गया, डब्ल्यू टी ओ। उन्नीस सौ पचानवे में डब्ल्यू टी ओ बन चुका है, ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। वर्तमान में ये क्या है, डब्ल्यू टी ओ है। पहले क्या था, GATT, general agreement on tariff and trade. इतना दोस्तों आपके क्लियर है, बाकी अपने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। आप इसको अच्छे से नोट कर लेना और इसको अच्छे से आप रीड करते रहना। आज के लिए इतना ही है दोस्तों, नमस्कार, धन्यवाद।